नमस्कार बच्चों, welcome back to my YouTube channel Geography Guru. आज के इस एपिसोड में, इस वीडियो में हम क्या बात करेंगे, आज हम बात करने वाले हैं क्लास टेंथ हिस्ट्री की और कंटिन्यू रखेंगे हमारी class tenth SST social science की Most Important Questions की सीरीज़ को। ये जो हमारी Most Important Questions की सीरीज़ है, इस सीरीज़ में हम क्या करें, इस सीरीज़ में हम chapter wise Most Important Questions discuss करते हैं। अब आपके माइंड में एक बात ये भी आ रही होगी कि भैया ये Most Important Questions होते कौन से और आप कहाँ से लेकर के आते हो। देखिए, जो Most Important Questions की हमारी ये सीरीज़ है, इस सीरीज़ में हम थ्री टाइप के क्वेश्चंस को इंक्लूड करते हैं। फर्स्ट टाइप के वो क्वेश्चन होते हैं जो चैप्टर के मेन थीम या मेन कंसेप्ट को कवर करते हैं। मेन थीम या मेन कंसेप्ट वाली बात है तो उसके पीछे एक लॉजिक है, सिंपल सा लॉजिक है। देखिए, चाहे आपका सब्जेक्ट हो SST, चाहे आपका साइंस हो, चाहे आपका इंग्लिश हो, चाहे आपका मैथमेटिक्स हो, चाहे कोई भी सब्जेक्ट हो, हर सब्जेक्ट में 25% कुछ ऐसे टॉपिक होते हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट होते हैं और आपके बोर्ड एग्जाम में 75% जो क्वेश्चंस होते हैं वो क्वेश्चंस इन्हीं 25% टॉपिक में से होते हैं। और ये टॉपिक कौन से होते हैं, जो चैप्टर के मेन थीम या फिर मेन कंसेप्ट को कवर करते हैं। तो फर्स्ट टाइप के जो हमारे क्वेश्चंस हैं वो इसी मेन थीम या मेन कंसेप्ट से रिलेटेड होते हैं और ये क्वेश्चंस आपके एग्जाम के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। ओके, उसके बाद बात आती है सेकेंड टाइप के क्वेश्चन की। सेकेंड टाइप के क्वेश्चंस कौन से हैं, वो क्वेश्चंस जो आपके बोर्ड एग्जाम में कंटिन्यूसली रिपीट होते रहते हैं। अगर आप क्वेश्चन पेपर को देखोगे, प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर को आप चेक करोगे, चाहे वो 2009 का हो, चाहे वो 11 का हो, चाहे वो 15 का हो, उसको उठा करके देखिए, कुछ क्वेश्चंस आपको ऐसे मिलेंगे जो हर बार आपके एग्जाम में आ जाते हैं, बस थोड़ा सा रूप रंग चेंज कर लेते हैं, मतलब थोड़ी सी लैंग्वेज उनकी चेंज हो जाती है, 19-20 आगे पीछे हो जाते हैं, लेकिन मीनिंग सेम रहता है। तो इस टाइप के क्वेश्चंस है, उनको भी हमने इस सीरीज में इंक्लूड किया है। उसके बाद बात आती है थर्ड टाइप के क्वेश्चन की। थर्ड टाइप के क्वेश्चंस कौन से होते हैं, वो होते हैं वैल्यू बेस्ड क्वेश्चंस। आजकल के टाइम की, यानी कि रिसेंट की अगर बात करें तो रिसेंट में CBSE की ओर से या स्टेट बोर्ड की ओर से इस टाइप के क्वेश्चंस के ऊपर भी अच्छा खासा फोकस किया जा रहा है, वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन। अब बात आती है कौन से होते हैं, तो देखिए कोई भी चैप्टर हो, चाहे वो साइंस का हो, चाहे वो मैथमेटिक्स का हो, चाहे वो आपका Social Science का हो, किसी भी सब्जेक्ट का हो, जब वो सब्जेक्ट इन, वो सब्जेक्ट या वो जो आपका चैप्टर है, वो चैप्टर जब आपकी NCERT की बुक में इंक्लूड किया जाता है तो कुछ आपसे एक्सपेक्ट किया जाता है कि भाई ये मैसेज स्टूडेंट्स तक पहुंच जाना चाहिए, इतनी चीज़ें स्टूडेंट्स के माइंड में क्लियर हो जानी चाहिए। जैसे हम GEO की बात करें आपकी क्लास टेंथ की, तो उसमें फर्स्ट चैप्टर आपका है रिसोर्सेज एंड डेवलपमेंट, ठीक, वो चैप्टर क्या मैसेज दे रहा है, उस चैप्टर से आपको क्लियर हो जाना चाहिए कि रिसोर्स मैनेजमेंट, रिसोर्स प्लानिंग क्यों ज़रूरी है, okay, and how you can do, कैसे आप कर सकते हो। इसके साथ साथ जैसे सॉइल पॉल्यूशन या सॉइल इरोजन के कॉजेज़ क्या क्या है, सॉइल कंजर्वेशन क्यों इंपॉर्टेंट है and how we can do the soil conservation. ऐसे सेकंड चैप्टर में जाते हैं तो importance of the forest and how we can Conserve the flora and fauna. Okay, उसी तरीके से हम थर्ड चैप्टर में जाते हैं तो वाटर की इंपॉर्टेंस को समझते हैं, वाटर स्कैर्सिटी के कॉजेज को समझते हैं और वाटर कंजर्वेशन क्यों इंपॉर्टेंट है वो समझते हैं। तो ये कंसेप्ट हैं हमारे जो हमें सिखाना चाहता है वो चैप्टर, ठीक, वो मैसेज देना चाहता है। तो ऐसे जो कंसेप्ट होते हैं ना, मैसेज जो देते हैं, उससे रिलेटेड वैल्यू बेस्ड क्वेश्चंस बनते हैं, वो भी आपके एग्जाम में अच्छे खासे आते हैं। तो इन सभी टाइप के क्वेश्चंस को हम इस सीरीज में इंक्लूड करें और ये क्वेश्चंस वो क्वेश्चंस है जो चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट को कवर करते हैं और आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और आपकी रिवीजन भी बहुत अच्छे से इस सीरीज के थ्रू हो जाती है। आज हम क्या करेंगे, आज का हमारा चैप्टर रहेगा आपका क्लास टेंथ हिस्ट्री का सेकंड चैप्टर है Nationalism in India. देखिए आपके पास अगर अपडेटेड NCERT की बुक है तो ये सेकंड चैप्टर है, अगर आपके पास ओल्ड NCERT की बुक है तो आपका ये थर्ड चैप्टर रहेगा उस बुक में। क्लियर। Nationalism in India, इस चैप्टर की थोड़ी सी बात कर लेते हैं। डिटेल में चैप्टर मैं ऑलरेडी पब्लिश कर चुका हूँ। इस चैप्टर में क्या बताया गया है, इस चैप्टर में बात की गई है इंडिया के नेशनलिस्ट स्ट्रगल की। देखिए बड़ी मज़ेदार सी कहानी है, बहुत अच्छी कहानी है इसमें। इसमें 1915 से लेकर के 1934 के बीच में क्या क्या हुआ वो सब कुछ बताया गया। मेनली गांधी जी की कहानी है, गांधी जी ने किस तरीके से कैसे जो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी उनके साथ एक लड़ाई लड़ी थी, किस तरीके से स्ट्रगल किया था, वो 1915, 16, 17, 18 इस टाइप से फ्लो में कहानी चलती है। अगर आप फ्लो के साथ, डेट के साथ, ईयर के साथ करोगे ना तो आपको लगेगा जैसे ये वेब सीरीज चल रही है, first part, second part, third part. Okay, मज़ेदार सा चैप्टर है, कुछ नया नहीं है कि ऐसा नहीं है कि जो कंसेप्ट आपसे जुड़ा ना हो। सारे कंसेप्ट ऐसे हैं जो हमने कभी ना कभी पढ़े हैं, एट्थ में या सेवन्थ क्लास में उनको थोड़ा बहुत डिस्कस किया, यहाँ पे थोड़ा सा उनको डिटेल में दिया गया। ओके, आज हम क्या करेंगे, आज हम इसी चैप्टर से रिलेटेड जो क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे most important one marker question की। After that we will discuss the three marker question and in the end we will discuss the five marker question plus the map work. Okay, let's begin. चलिए शुरुआत करते हैं हम आज के इस वीडियो की और सबसे पहले हम बात करेंगे वन मार्कर क्वेश्चन की। इसमें हमारा फर्स्ट जो क्वेश्चन है जिसके साथ चैप्टर की भी शुरुआत होती है, this is when did Gandhi ji return to India. देखिए गांधी जी कहाँ थे, गांधी जी गए हुए थे अफ्रीका। ठीक, 1893 में गांधी जी चले गए थे ब्रिटेन। किस लिए? बैरिस्टर बनने के लिए। वहां से बैरिस्टर बन के वापस लौटते हैं। बैरिस्टर क्या होता है, जैसे हम बोलते हैं ना एडवोकेट, वही बैरिस्टर होते हैं। ठीक, तो एडवोकेट बन करके यानी कि बैरिस्टर बन के वो वापस लौट आते हैं 1893 के बाद, कुछ टाइम के बाद। लेकिन जब वो वापस लौट करके आते हैं 1893 में, तो उस वक्त उनका यहाँ पर काम धंधा ठीक से जमता नहीं, तो वो चले जाते हैं कहाँ पे, अफ्रीका में। अफ्रीका में कहाँ, साउथ अफ्रीका में। ठीक, और उसके बाद 1950 में साउथ अफ्रीका से लौटते हैं। यानी कि यहाँ पे हमारा क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन है कि when did Gandhi ji return to India? Gandhi ji return to India in June 1915 में वो वापस लौट आते हैं। ओके, क्योंकि उन्होंने वहां पर भी स्ट्रगल किया था, गांधी जी ने अफ्रीका में भी स्ट्रगल किया था अगेंस्ट द अपार्थाइड सिस्टम, जो रंगभेद की नीति थी उसके खिलाफ स्ट्रगल किया था। उसके बाद गांधी जी को लगा कि मेरे देश को, मेरी कंट्री को भी शायद मेरी ज़रूरत है, इसलिए वो वहाँ से यहाँ आ गए थे। ओके, उसके बाद सेकंड क्वेश्चन दिया गया, which were the first three satyagraha movement of Gandhi ji? Which were the first three satyagraha movements of Gandhi ji? हमें बताना है कि गांधी जी के कौन से पहले तीन सत्याग्रह थे इंडिया में। So first was Champaran movement 1916-67। देखिए इसको 1916 भी आप मेंशन कर सकते हो क्योंकि 1916 से इसकी शुरुआत हुई थी और अप्रैल 1917 तक ये चलता है। ओके, तो ये चंपारण मूवमेंट था and it was in the favour of the, uh, indigo farmers of Champaran. Bihar के जो इंडिगो फार्मर्स थे उनके फेवर में ये मूवमेंट लॉन्च किया था गांधी जी ने and it was the first successful movement of Gandhi ji in India. पहला कामयाबी था, पहली बार जो ब्रिटि-, ब्रिटिश थे, अंग्रेज थे, उनको झुकना पड़ा था, उनको हारना पड़ा था। उसके बाद सेकंड जो मूवमेंट था that was the Kheda movement, that was launched in 1917 and it was in the favour of the farmers of the Kheda district of Gujarat. Gujarat के जो खेड़ा डिस्ट्रिक्ट के फार्मर्स थे उनके फेवर में यह मूवमेंट लॉन्च किया था। और थर्ड जो गांधी जी का मूवमेंट था that was the Ahmedabad movement 1917 1918। 1917 के एंड में इसको लॉन्च कर दिया गया था, 1918 तक ये कंटिन्यू रहा था। मेनली इसको 1918 में ही मेंशन किया जाता है। ये वहाँ के जो मिल वर्कर्स थे उनके फेवर में गांधी जी ने लॉन्च किया था। तीनों ही सक्सेसफुल रहे थे, यानी कि बैक टू बैक तीन सक्सेसफुल मूवमेंट लॉन्च किए थे गांधी जी ने। क्लियर। उसके बाद इन अगर बात की जाए इन मूवमेंट्स की तो इनको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे 3 और 5 मार्कर क्वेश्चन में। Now let's move to the next question. Next जो हमारा क्वेश्चन रहेगा क्वेश्चन नंबर थर्ड। थर्ड हमारा क्वेश्चन है व्हाट इज पिकेटिंग। ये पिकेटिंग क्या होता है? ओके, ये हमें बताना है। Picketing is a kind of protest in which people block the entrance to a shop, factory और ऑफिस। जैसे बोलते हैं ना धरना प्रदर्शन करना, रोड जाम करना, एक तरीके से ऐसे ही रास्ता रोको ये आंदोलन होता है। क्या होता है? रास्ता रोको आंदोलन। इसमें क्या होता है? Picketing is a kind of protest होता है, एक तरीके का विरोध प्रदर्शन होता है in which people block the entrance to a shop, factory और ऑफिस। ठीक, उसका रास्ता तालाबंदी बोल देते हैं इसको, तालाबंदी करना। किसी के फैक्ट्री, कारखाने, दुकान के आगे ताला लगा के लोग बैठ जाते हैं तो वो that is a picketing. Okay, so picketing is a kind of protest in which people block the entrance to a shop, factory, office etcetera. Clear. उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है फोर्थ मोस्ट इंपॉर्टेंट में, who were the main leaders of the Khilafat movement? Khilafat movement that was launched at the time of the non cooperation movement है, उसी टाइम इसको लॉन्च किया गया था। उसके मेन लीडर कौन थे? तो मेन लीडर थे अली ब्रदर्स, अली बंधु थे। कौन कौन से? मोहम्मद अली एंड शौकत अली। ठीक, उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन दिया गया वन मार्कर में, नेक्स्ट हमारा फिफ्थ क्वेश्चन है। फिफ्थ क्वेश्चन है what is the meaning of forced labour. Forced labour एक वर्ड यूज किया गया इस चैप्टर में, इसका मतलब क्या होता है? Forced labour is any work और service which people are forced to do against their will under threat of punishment. कि फोर्स्ड लेबर क्या है? Is an any work, is any work. Forced labour क्या है? कोई भी काम हो सकता है, कोई भी सर्विस हो सकती है, which people, for which people are forced to do against their will, कि उनको फोर्स किया जाता है उनकी मर्जी के खिलाफ, अंडर थ्रेट ऑफ पनिशमेंट, कि आपको सजा मिलेगी, आपको ये करेंगे वो करेंगे, डरा धमका करके जब काम लिया जाता है तो उसे हम फोर्स्ड लेबर बोलते हैं। तो फोर्स्ड लेबर क्या है? Forced labour is any work और service for which people are forced to do that work और that service against their will under the threat of the punishment, कि आपको पनिशमेंट मिलेगी, तो उसको बोलते हैं फोर्स्ड लेबर। ठीक, उसके बाद सिक्स्थ क्वेश्चन है हमारा, who formed the Swaraj party? Motilal Nehru and C R Das. C R Das means Chittaranjan Das. They formed the Swaraj party 1923 में स्वराज पार्टी है उसको बनाया जाता है। इसके बारे में डिटेल में हम थ्री मार्कर क्वेश्चन में डिस्कस करने वाले हैं। Okay, so who formed the Swaraj party? It was formed by Motilal Nehru and C R Das in 1923। Now let's move to the next question. Question number हमारा सेवन दिया गया। सेवंथ हमारा क्वेश्चन है वन मार्कर में, हु वाज बाबा रामचंद्रा? बाबा रामचंद्र कौन थे ये हमें बताना है। During the non cooperation movement Baba Ramchandra was the leader of the peasant movement in Uttar Pradesh. Uttar Pradesh में जो किसान आंदोलन चलता है, पीजेंट मूवमेंट चलता है, उसके लीडर थे बाबा रामचंद्र। ओके, इससे पहले क्या थे, जो बाबा रामचंद्र थे वो खुद एक लेबर वर्कर थे, इंडेंचर्ड वर्कर बोलते हैं उनको। ओके, गिरमिटिया मजदूर हिंदी में बोलते हैं, यानी कि जिनको दूसरे देशों में बागानों में काम करने के लिए जाया गया था, तो उनमें से एक बाबा रामचंद्र थे। उसके बाद वो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट में बाबा रामचंद्र ने क्या किया, he led the peasants movement in UP. UP में जो पीजेंट्स मूवमेंट हुआ था उसके मेन लीडर थे Baba Ramchandra. Okay, now let's move to the next question. Next question है what was the Gandhi Irwin pact? Gandhi Irwin pact क्या था? The famous Gandhi Irwin pact was signed in March 1931 में इसको साइन किया गया था। Okay, it was a pact between Gandhi ji and Lord Irwin. उन दोनों के बीच में एक समझौता हुआ था, पैक्ट मतलब समझौता हो गया, संधि, ठीक, उनके बीच में हुआ था। Gandhi ji agree to participate in the second round table conference. According to this pact Gandhi ji ने क्या किया कि वो इस बात के लिए मान गए थे कि चलो हम सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो लंदन में होनी है उसमें मैं चलूंगा। Okay, and the British government was agree to release all the political prisoners. और इन रिटर्न बदले में क्या किया, ब्रिटिश गवर्नमेंट ने ये हाँ कर ली कि भाई जितने भी पॉलिटिकल प्रिजनर है ना, जिनको हमने सिर्फ धरना प्रदर्शन करने के लिए जेल में डाल दिया था, उनको हम छोड़ देंगे। तो that was the Gandhi Irwin pact of 1931 and this pact is also known as the Delhi pact. इसको दिल्ली समझौता भी बोलते हैं क्योंकि ये दिल्ली में हुआ था। क्लियर।
चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दिया गया, ये नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 9। इसमें क्या पूछा गया है, हमें बताना है कि when and where was the demand of Purna Swaraj raised. हमें बताना है कि पूर्ण स्वराज की जो मांग थी वो कब और कहाँ उठाई गई थी। Clear. At Lahore session of Indian National Congress in 1929। The demand of the Purna Swaraj raised at Lahore session of Indian National Congress in 1929 में इंडियन नेशनल कांग्रेस का जो सेशन हुआ था वो लाहौर में हुआ था। That was a historical one, आगे हम डिस्कस भी करने वाले हैं, हिस्टोरिकल था, बहुत इंपॉर्टेंट था ये। उसमें पहली बार पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी। Purna Swaraj means full independence, okay, complete independence. उससे पहले हम क्या कह रहे थे, भाई हमें स्वराज चाहिए, ठीक, आप ऊपर का संभालो, हमें थोड़े बहुत पावर तो दे दो, उसकी डिमांड कर रहे थे। 1929 से हमने कहा कि नहीं भाई आपको बोरिया बिस्तर लेकर के जाना ही पड़ेगा, हमें कंप्लीट इंडिपेंडेंस चाहिए, उससे कम कुछ नहीं मानेंगे, यानी कि उससे कुछ कम अगर देने की कोशिश की तो हम एग्री नहीं करेंगे, हम हटने वाले नहीं हैं, हम अब आर पार की लड़ाई लड़ेंगे। वो हमने डिसाइड किया था इंडियन नेशनल कांग्रेस के लाहौर सेशन में, and that was held in 1929। Okay, उस पर टेंथ हमारा क्वेश्चन रहेगा वन मार्कर में, why did Gandhi ji decide to withdraw the non cooperation movement. Gandhi ji ने नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को वापस ले लिया था, ओके, 1922 में। क्यों? After the Chauri Chaura incident. Gandhi ji decided to withdraw the non cooperation movement after the Chauri Chaura incident के बाद वापस ले लिया था। अब चौरी चौरा में क्या हुआ वो आगे हम डिस्कस भी करने वाले। एक्चुअली में वहाँ पे वायलेंस हो गई थी और गांधी जी वायलेंस के अगेंस्ट थे, इसलिए उन्हें लगा कि नहीं भाई ऐसे नहीं चलेगा, इसलिए उन्होंने कहा कि हम इसको वापस लेते हैं। क्लियर। उसके बाद इलेवंथ हमारा क्वेश्चन दिया गया। इलेवंथ क्वेश्चन है वन मार्कर में, that is who was Alluri Sitaram Raju. Alluri Sitaram Raju कौन थे ये हमें बताना है। देखिए पहली चीज़ तो मैं आपको बता दूं कि ये एक ही बंदे का नाम है, Alluri Sitaram Raju. He was the leader of the tribal people of Andhra Pradesh during the non cooperation movement. वो कौन थे? वो ट्राइबल जो लोग थे वहाँ के, उनके लीडर थे during the non cooperation movement. ठीक, he was the leader of the tribal people of Andhra Pradesh during the non cooperation movement. Okay, Sitaram Raju काफ़ी रिस्पेक्टेड नेम है आंध्र प्रदेश में, अभी उनको काफ़ी माना जाता है। तो वहाँ के ट्राइबल लोगों के लीडर थे जब नॉन कॉपरेशन मूवमेंट चल रहा था पूरे देश में। ट्वेल्थ हमारा क्वेश्चन दिया गया, who is the author of the Hind Swaraj. Hind Swaraj book है वो किसने लिखी है? So it is written by Gandhi ji. Mahatma Gandhi ने 1909 में लिखा था इस बुक को। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये काफ़ी बार आपके एग्जाम में रिपीट हो चुका है। इस बुक का स्पेशलिटी की अगर बात करें कि इस चैप्टर में कैसे दिया गया है, तो इस चैप्टर में इसलिए इसको मेंशन किया गया कि इसमें एक बात कही गई, गांधी जी ने क्या था कि जो ब्रिटेन वाले हैं वो हमारे ऊपर शासन क्यों चला रहे हैं, इसलिए चला रहे हैं कि हम उनको कोऑपरेट करें। Okay, if we stop cooperating with the British government they हैव टू लीव, उनको छोड़ करके जाना पड़ेगा। भाई वो मुट्ठी भर लोग हैं हमारे देश में, हमारे ऊपर हुक्म चला रहे। क्यों चला रहे हैं? क्योंकि उनके सारे काम तो हम करें। तो गांधी जी ने इसी बुक में वो मेंशन किया था कि the British government is getting success here in India because we are cooperating with them, क्योंकि हम उनके साथ कोऑपरेट करें। जिस दिन हमने कोऑपरेट करना बंद कर दिया ना, इनको जाना पड़ेगा। ओके, सो हिंद स्वराज है, that is the famous book of Mahatma Gandhi. Now let's move to the next one. Next हमारा क्वेश्चन नंबर 13 दिया गया और क्वेश्चन नंबर जो 13 है उसमें क्या पूछा गया? उसमें पूछा गया when was Poona pact signed. इसमें पूछा गया कि पूना पैक्ट कब साइन हुआ था। Poona pact was signed in 1932 में साइन हुआ था and it was signed between Gandhi ji and B R Ambedkar. Doctor B R Ambedkar और गांधी जी हैं, उनके बीच में ये पूना पैक्ट, पूना समझौता साइन हुआ था 1932 में। फोर्टीन्थ क्वेश्चन है, that is the last question of one marker, most important में, when was Gandhi ji Gandhi Irwin pact sign? Gandhi Irwin pact है वो कब साइन हुआ था? It was signed in 1931 में हुआ था ये। ओके क्लियर, तो ये हो गए हमारे one marker question. Now let's move to the next segment और नेक्स्ट सेगमेंट में हम डिस्कस करेंगे इस चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट 3 मार्कर क्वेश्चन, यानी कि शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन। इसमें हमारा फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया, what were the objectives of the Khilafat movement. Khilafat movement के ऑब्जेक्टिव क्या थे? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार इट मीन्स दैट अगर हम लास्ट 10 ईयर्स के आपके प्रीवियस ईयर्स के एग्जाम्स की बात करें तो 7-8 टाइम्स ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में रहा है। तो इसमें क्या पूछा गया? इसमें पूछा गया खिलाफत मूवमेंट के ऑब्जेक्टिव क्या थे, यानी कि खिलाफत मूवमेंट शुरू क्यों किया गया था, यह हमें बताना है। सो, क्यों शुरू किया गया था? Ottoman Turkey was defeated in the first world war. Okay, कहानी क्या होती है कि Ottoman Turkey was defeated in the first world war and a harsh peace treaty was imposed on the Ottoman emperor, that was the Khalifa, the spiritual head of the Islamic world at that time. देखिए फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में क्या होता है कि जो टर्की होती है, तुर्की हिंदी में बोलते हैं, टर्की की हार हो जाती है। ठीक, हार के बाद क्या होता है, a harsh treaty was imposed on the Turkish emperor के ऊपर एक कठोर सी संधि थोप दी जाती है, कुछ शर्तें लगा दी जाती हैं। And at that time the emperor of the Turkey was known as the Khalifa. Khalifa, Khalifa समझते हो ना, Khalifa was the spiritual head of the Islamic world at that time. उस टाइम वो मुस्लिम जगत के सबसे बड़े लीडर हुआ करते थे। ओके, उनके ऊपर एक संधि थोप दी जाती है। To support the Khalifa and to oppose the British government, a Khilafat committee was formed in Bombay by Indian Muslim in March 1919। उसके बाद क्या होता है, एक चीज़ कहानी थोड़ी सी और बता देता हूँ कि rumour spread among the Indian Muslim that कि भारतीय जो मुस्लिम थे उनके बीच में कुछ अफवाह फैल जाती है, र्यूमर ये स्प्रेड हो जाता है दैट द खलीफा और द टर्किश जो सुल्तान है that was misbehaved by the British government. ये अफवाह फैल जाती है कि जो टर्की के एम्परर है उनके साथ बुरा व्यवहार किया गया था। Okay, so to support the Khalifa खलीफा है उसको सपोर्ट करने के लिए and to oppose the British, a Khilafat movement, a Khilafat committee was formed in Bombay by Indian Muslims in March 1919 में एक खिलाफत कमेटी वो बना ली जाती है। एंड खिलाफत कमेटी बनाने का मतलब ये कि in March 1919 they launch the Khilafat movement, उसको लॉन्च कर देते हैं। Young Muslim leaders like the Muhammad Ali and the Shaukat Ali led the movement against the British in India and that was called the Khilafat movement. इसी मूवमेंट को बाद में खिलाफत मूवमेंट कहा गया था। And later this was supported by the Congress party and Gandhi ji. बाद में गांधी जी और कांग्रेस पार्टी वो भी इस मूवमेंट को सपोर्ट करते हैं। ओके, दोबारा से देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है कि Ottoman Turkey was defeated in the first world war में उसकी हार हो जाती है and a harsh treaty was imposed on the Ottoman emperor. Ottoman emperor that was known as the Khalifa at that time. Khalifa means the spiritual head of the Islamic world. Okay, and a rumor spread among the Muslim that the Khalifa or the emperor of the Turkey was misbehaved. एक रूमर फैल जाता है। So to support the Khalifa and to oppose the British government, a Khilafat committee was formed in Bombay by Indian Muslims in March 1919 and young Muslim leaders like the Muhammad Ali, Shaukat Ali led that movement against the British government in India and that is known as the Khilafat movement. उसे ही हम खिलाफत मूवमेंट कहते हैं। क्लियर, समझ में आ गया ना क्यों क्यों लॉन्च किया गया था? To support the Khalifa and to oppose the British government. Clear. चलिए सेकंड क्वेश्चन की बात करते हैं। सेकंड जो हमारा क्वेश्चन रहेगा यहाँ पे 3 मार्कर में, why did Gandhi ji withdraw the non cooperation movement? Gandhi ji ने नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट को वापस ले लिया था, ऐसा क्या हो गया था? अच्छा भला चल रहा था वो, ओके, उसको 1922 में वापस ले लेते हैं गांधी जी। हमें बताना है कि क्यों। ठीक, in Feb 1922, 22 policemen were burnt alive by people in a police station near Chauri Chaura, Gorakhpur. देखिए 1922 फेब में क्या होता है कि 22 policemen were burnt alive, जिंदे जला दिए जाते हैं by the peoples, peoples who were protesting against the British government, जो प्रोटेस्ट कर रहे थे, ओके, वो जला देते हैं उसको इन ए पुलिस स्टेशन, एक पुलिस स्टेशन में आग लगा करके। ओके, कहाँ पे होती है घटना? चौरी चौरा में होती है। कहाँ है ये? गोरखपुर के पास है, यूपी में है। Okay, so in Feb 1922, 22 policemen were burnt alive by the people in a police station near Chauri Chaura in Gorakhpur, near Gorakhpur in UP. Okay, Gandhi ji वो स्ट्रांगली अगेंस्ट द वायलेंस, और गांधी जी का आपको पता ही है कि वो हिंसा के बिल्कुल खिलाफ थे, वायलेंस के बिल्कुल खिलाफ थे। Gandhi ji वो strongly against the violence. He felt that the satyagrahis need to be properly trained before a large scale struggle. अब गांधी जी को लग रहा था कि ये सत्याग्रहीज हैं, उनको ठीक से सत्याग्रह करना नहीं आता। Okay, so he felt that the satyagrahis Need to be properly trained before a large scale struggle से पहले उनको ट्रेनिंग देने की जरूरत है। So after this incident Gandhi ji decided to withdraw the non cooperation movement. इस घटना के बाद गांधी जी ने क्या किया, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को वापस ले लिया था। ओके, तो ये वो घटना थी। तो यहाँ से पूछा जा सकता है, दो टाइप के क्वेश्चन हो सकते हैं कि गांधी जी ने वापस क्यों लिया, या फिर ये पूछा जा सकता है कि what was the Chauri Chaura incident क्या था, चौरी चौरा की घटना क्या थी, तो ये आपको बताना है। क्लियर, तो ये आपका सेकंड क्वेश्चन रहेगा थ्री मार्कर में। Now let's move to the next question. Next हमारा क्वेश्चन रहेगा third question, why did the non cooperation movement gradually weaken in the cities. Okay, चाहे वो नॉन कॉपरेशन मूवमेंट हो और चाहे वो हमारा हो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, दोनों ही धीरे धीरे बाद में कमजोर हो गए थे शहरों में। कारण बताने कोई भी पूछे तो सेम रहेगा। खादी क्लोथ, जैसे देखिए नॉन कॉपरेशन मूवमेंट में क्या किया गया था ये पहले हम समझ लेते हैं कि लोगों ने क्या किया था। People began to use the swadeshi product and they boycotted the British goods. जो ब्रिटेन के सामान थे उनका बॉयकॉट करना शुरू कर दिया, उनके इंस्टीट्यूशन का बॉयकॉट करना शुरू कर दिया और खादी वगैरह पहनना शुरू कर दिया था, स्वदेशी प्रोडक्ट है वो यूज करने शुरू कर दी थी। लेकिन बाद में ये कमजोर पड़ गया था मूवमेंट, क्यों ये बताना है। So first, the khadi cloth was often more expensive than the mass produced mill cloth and poor people couldn't afford it for long. Common people started wearing foreign clothes again after some time. देखिए शुरुआत में क्या हुआ, बॉयकॉट तो कर दिया जोश होश में, but the khadi cloth was expensive as compare to the mill produce cloth. जो मील का मास प्रोड्यूस क्लोथ था उससे वो महंगे थे and the poor people couldn't afford it for a longer period. ज़्यादा लंबे समय तक वो खादी पहन नहीं सकते थे क्योंकि उनके पास पैसा नहीं था। So common people after some after some time started wearing the foreign clothes again. दोबारा से उन्होंने विदेशी कपड़ों को पहनना शुरू कर दिया। भाई मेन मुद्दा यही था, जब उन्होंने वापस कपड़े पहनने शुरू कर दिए तो वो जोश कम होना ही था। ओके, पहला कारण तो ये था। सेकंड था, similarly the boycott of the British educational institution created a problem as there were no alternative Indian institution. Okay, दूसरा देखिए जोश जोश में हमने कह दिया हम अंग्रेजों के स्कूलों में नहीं जाएंगे, अंग्रेजों के कॉलेज में नहीं जाएंगे, but we didn't have any alternate option. अब इंडियन इंस्टीट्यूट तो थे नहीं, क्या हुआ, after some time students and teachers joined back government schools, वापस चले गए गवर्नमेंट स्कूल कॉलेज में, तो इससे भी वो आंदोलन, हमारा मूवमेंट धीमा पड़ गया था। Third, lawyers and officers could not live for long without income, so they too joined back the government courts and offices. ऐसे जो लॉयर्स और ऑफिशियल्स, उन्होंने जो बॉयकॉट किया था, they couldn't survive for a longer period without the income, कैसे रहेंगे बिना इनकम के। So after some time they joined back the government offices and courts etcetera, उनको वापस ज्वाइन कर लिया। यानी कि इससे भी क्या हुआ, सारे लोग जिन्होंने जोश जोश में बॉयकॉट किया था वही वापस चले गए, वापस चले गए। तो gradually that movement slower down in the cities, city area में वो धीरे धीरे मूवमेंट है वो कमज़ोर हो जाता है। ओके, क्योंकि इसका असर शुरुआत में सिटी एरिया में था, अर्बन एरिया में था। इसमें एक और भी लिख सकते हो कि after sometimes the movement Shifted from urban area to the rural area, शहर से गांव की तरफ भी बढ़ गया था। And that was the another reason that it become weaker in the urban area, कि इससे भी एक कारण ये हुआ कि शहरों में थोड़ा ये कमज़ोर दिखने लग गया था। ओके, तो ये सब कुछ यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। Now let's move to the next question. Question number 4 दिया गया, that is also very important. Question क्या है हमारा? क्वेश्चन है कि the Lahore session of the Congress was a historic session, how? Congress party का जो लाहौर का सेशन था बहुत हिस्टोरिक था, यानी कि एक ऐतिहासिक था। ओके, कुछ अलग था, कैसे ये हमें बताना। The Lahore session of Congress, the Lahore Congress session of 1929 was historic for three reason, कि तीन कारणों से हिस्टोरिक था। पहला कि for the first time a young leader Pandit Jawaharlal Nehru became the president of the Congress party. पहली चीज़ तो ये हुई थी कि पहली बार कांग्रेस पार्टी का कोई युवा नेता प्रेसिडेंट बना था। उस वक्त मेन पॉलिटिकल पार्टी कौन सी थी? Congress party. Who was struggling against the British government? Congress party. Okay, who was leading the nationalist movement against the British government? Congress party. सबसे इंपॉर्टेंट था। तो उसमें पहली बार क्या हुआ था कि firstly for the first time a young leader Pandit Jawaharlal Nehru become the president of the Congress party, कि ये पहली एक नई चीज़ थी इसमें, यानी कि पहला कारण ये था। Second, the in the same session under the chairmanship of the Pandit Jawaharlal Nehru the Congress passed a resolution demanding the Purna Swaraj और the complete independence for India. दूसरा ये था कि सेशन में क्या किया कि हमने एक रेजोल्यूशन पास किया था। वो रेजोल्यूशन क्या था? वो था पूर्ण स्वराज का रेजोल्यूशन, मतलब कंप्लीट इंडिपेंडेंस। इसका मतलब ये था कि हमें उससे कम कुछ नहीं चाहिए, मतलब अंग्रेजों को बोरिया बिस्तर लेकर के जाना पड़ेगा, उससे कम में हम नहीं मानने वाले। तो ये भी इसलिए भी इसको हिस्टोरिकल माना जाता है, because first time we pass the resolution of the Purna Swaraj means complete independence and we decided that we need not less than that, not less than the complete independence, कि उससे कम हमें कुछ नहीं चाहिए। तो इसके लिए भी इसको हिस्टोरिक कहा जाता है। उसके पीछे उसके बाद आता है थर्ड रीजन। थर्ड रीजन क्या था इसमें? थर्ड ये था कि in this session it was also decided that from thirteenth nineteen thirty twenty six Jan would be celebrated as the Independence Day and it would be celebrated every year till the actual independence. इसके साथ थर्ड रीजन क्या था कि हमने ये भी डिसाइड किया था कि 1930 से नेक्स्ट ईयर से, क्योंकि 1920 दिसंबर में तो ये हो रहा था ना, तो हमने डिसाइड किया था कि from twenty six of Jan 1930 we are going to celebrate the twenty six Jan as a Independence Day, कि उसको हम आज़ादी के दिवस के रूप में मनाएं। कब तक? टिल द एक्चुअल इंडिपेंडेंस तक। वो इसलिए डिसाइड किया था कि हर साल हम जोश भरेंगे लोगों में। तो इन तीन कारणों से, because of the all these three reasons, this session is known as the historic session, इसको कहा जाता है। Okay, now let's move to the next question. Next हमारा थ्री मार्कर में, में रहेगा, फिफ्थ क्वेश्चन है हमारा।
फिफ्थ क्वेश्चन है हमारा, when and why did Simon Commission came to India and why was it boycotted. Okay, हमें बताना है कि साइमन कमीशन कब और क्यों इंडिया आया था। Okay, when and why did Simon Commission come to India and why was it boycotted, उसका बॉयकॉट क्यों किया गया था। Okay, Simon Commission visited India 1928 में वो इंडिया आता है Simon Commission, and it was appointed to check the functioning of the constitutional system in India and suggest changes. ये चेक करने आया था कि भारत में सरकार, जो ब्रिटिश सरकार है, ठीक से काम तो कर रही है, नहीं कर रही तो कुछ सजेशन देने थे। Okay, so it was appointed to check the functioning of the government in India and suggest some changes, और कुछ चेंज सजेस्ट करने थे। The commission didn't have any Indian representative, उसमें कोई इंडियन नहीं था। ओके, जो मेंबर्स थे, सेवन मेंबर्स थे, उसमें कोई भी इंडियन नहीं था। दे ऑल वर ब्रिटिश, वो सारे अंग्रेज थे। So when Simon Commission arrived India, जब साइमन कमीशन इंडिया आया, it was welcome with the slogan Simon go back, go back Simon, and with the black flags, यानी कि काले झंडे दिखाए गए थे, साइमन वापस जाओ, साइमन वापस जाओ के नारे लगाए गए थे। इसका मेन रीज़न क्या था कि उसमें सारे अंग्रेज थे, अंग्रेज थे तो भारतीयों को लग रहा था कि भाई क्यों ड्रामे कर रहे हो, पता है कौन से सजेशन दोगे, इंडियंस को लो, हम बताएंगे ना कि ये कमियां है। ओके, इसलिए इसका अपोज किया गया था, विरोध किया गया था। Now let's move to the next one. Next हमारा क्वेश्चन रहेगा क्वेश्चन नंबर सिक्स। क्वेश्चन नंबर सिक्स दिया गया, what do you know about the Poona Pact. ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, पूना पैक्ट के बारे में आप क्या जानते हो। Okay, Doctor B R Ambedkar demanded the separate electorates for the Dalits. Doctor B R Ambedkar उनकी डिमांड थी कि जो दलित है उनके लिए सेपरेट इलेक्टोरेट होने चाहिए। सेपरेट इलेक्टोरेट का मतलब समझते हो ना, यानी कि एक सीट से अगर खड़े हो रहे हैं तो एक जनरल खड़ा हो और एक दलित खड़ा हो, मतलब इस टाइप से उनकी एक डिमांड थी। ठीक, Gandhi ji started the fast unto death because he believed that the separate electorates for Dalit would slow down the process of the nationalism. अब गांधी जी ने क्या किया, Gandhi ji was against this idea, Gandhi ji इस आइडिया के खिलाफ थे। He started the fast unto death, उन्होंने इसको हिंदी में बोलते हैं आमरण अनशन शुरू कर दिया कि भाई मैं कुछ नहीं खाऊंगा। Okay, against this demand because he believed that the separate electorate for Dalits would slow down the process of the nationalism. क्यों गांधी जी को लगता था कि भाई ये तो वो बात हो गई, फूट डालो राज करो वाली ब्रिटिश पॉलिसी है वो यहाँ पे इंप्लीमेंट हो जाएगी कि हम आपस में बंट के रह जाएंगे तो हम देश की लड़ाई कैसे लड़ेंगे। ओके, इसलिए गांधी जी को ये आइडिया अच्छा नहीं लगा। So Doctor B R Ambedkar demanded the separate electorates for the Dalits and Gandhi ji started the fast unto death because he believed that the separate electorates for Dalit would slow down the process of the nationalism. Ambedkar finally accepted the Gandhi ji idea. उसके बाद क्या होता है कि डॉक्टर बी आर अंबेडकर है, फाइनली गांधी जी की मान बात को मान लेते हैं and it resulted in the Poona Pact of September 1932। और इसका परिणाम क्या निकलता है कि पूना पैक्ट होता है, दोनों के बीच में एक समझौता हो जाता है। अब उस समझौते में क्या होता है कि according to that Poona Pact Gandhi ji promise to give reservation to the Dalits after the independence. Gandhi ji किस बात के लिए मान जाते हैं कि ठीक है कि देश की आज़ादी के बाद जो दलित्स हैं उनको रिजर्वेशन दी जाएगी। ओके, अकॉर्डिंग टू द, यानी कि दोनों शर्तें थी, किस बात के ऊपर दोनों की बातें बनती है कि according to the Poona Pact Gandhi ji promise to give reservation to Dalits after independence. Okay, and B R Ambedkar agree to drop the demand for separate electorates for Dalits as per the Poona Pact. और बदले में जो डॉक्टर बी आर अंबेडकर है वो अपनी डिमांड जो सेपरेट इलेक्टोरेट की डिमांड थी उसको ड्रॉप कर देते हैं कि भाई ठीक है हम इस बात के ऊपर एग्री करते हैं। तो that was the Poona Pact. It was held in 1932 and it took place between Gandhi ji and the doctor B R Ambedkar. And according to the this pact Gandhi ji promised to give the reservation to the Dalits after uh, after independence and Doctor B R Ambedkar agree to drop the idea of the separate electorate for the Dalits. Okay, तो ये था Poona Pact. Now let's move to the next question. Question number 7 दिया गया है 3 मार्कर में, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन में। सेवंथ हमारा क्वेश्चन है describe the salt march and why did Gandhi ji choose salt. देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। इसमें पूछा गया, क्या बताया गया, पहले बताना कि सॉल्ट मार्च या जिसको हम दांडी मार्च बोलते हैं वो क्या था, और उसके बाद है कि why did Gandhi ji choose salt, Gandhi ji ने नमक को ही क्यों चुना। ओके ठीक, अब दांडी मार्च क्या था पहले तो मैं थोड़ा सा आपको बता दूं कि इस टाइप से ये हमारा गुजरात है, तो यहाँ से गुजरात में यहाँ पे आ गया अहमदाबाद, तो अहमदाबाद में साबरमती आश्रम है, तो वहाँ से गांधी जी अपने फॉलोअर्स के साथ यहाँ पे दांडी है कोस्टल टाउन, यहाँ तक पैदल पहुँचे थे। तो इसको बोलते हैं दांडी मार्च। क्या बोलते हैं इसको? दांडी मार्च कहते हैं, ठीक, यानी कि दांडी तक की पैदल यात्रा थी। इसको सॉल्ट मार्च भी कहते हैं। सॉल्ट मार्च क्यों कहते हैं? क्योंकि गांधी जी ने दांडी पहुंच करके नमक बनाया था, ठीक, और नमक बना करके जो नमक कानून था उसको तोड़ दिया था, क्योंकि इस वक्त जो सॉल्ट बनाना था उसके ऊपर मोनोपोली थी ब्रिटिश गवर्नमेंट की, और गांधी जी ने कहा कि हम नहीं मानते ये, ठीक। So to oppose the government's monopoly on the production of the salt, Mahatma Gandhi decided to launch a civil disobedience movement campaign with the salt march in 1930. Okay, यानी कि गवर्नमेंट की जो मोनोपोली थी सॉल्ट के प्रोडक्शन के ऊपर, उसके against Gandhi ji decided to launch a civil disobedience movement campaign with the salt march in 1930। Salt march है वो 1930 में लॉन्च किया जाता है। And in the salt march he marched from his Sabarmati Ashram to Dandi, that is a coastal town of Gujarat. Gujarat के कोस्टल टाउन तक वो पैदल जाते हैं। एंड आफ्टर रीचिंग देयर, वहाँ पहुँचने के बाद he made the salt from the sea water से वो नमक बनाते हैं and thus violated the salt law, और नमक के कानून को तोड़ देते हैं। And that was the official beginning of the civil disobedience movement की शुरुआत भी हो जाती है। सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट का मतलब क्या होता है कि भाई कुछ भी कर लो, हम आपके कानून नहीं मानेंगे। ओके, हिंदी बोलते सविनय अवज्ञा आंदोलन कि मतलब हाथ भी जोड़ रहे हैं लेकिन कानून भी नहीं मानेंगे, बात भी नहीं मानेंगे। ओके, उसे सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट कहा गया था। तो उसकी शुरुआत इसी के साथ होती है। क्लियर? तो पहला तो हमें थोड़ा सा बताना इसमें कि क्या था कि to oppose the government's monopoly on the production of the salt, Gandhi ji decided to launch a civil disobedience movement campaign with the Salt March in 1930, and under this march Gandhi ji marched from his Sabarmati Ashram to Dandi, a coastal town of the Gujarat, and at that place Gandhiji made the salt from the sea water. Sea water से वो सोल्ट बनाते हैं, thus violated the salt law of the British government के नमक कानून को तोड़ते हैं। Okay, and he urged the people to do the same, और लोगों से रिक्वेस्ट करते हैं कि भाई ऐसे ही इनके कानूनों को तोड़ते रहो। उसके बाद बात यहाँ पे क्या आती है, बात ये आती है कि गांधी जी ने नमक कानून ही क्यों तोड़ा भाई, और कानून तोड़ लेते, साबरमती आश्रम के आसपास कुछ और ऐसा करते कि उनके कानून भी उससे टूट जाते, बात भी रह जाती। तो वाई सोल्ट, नमक ही क्यों? First, Gandhi ji had found salt a powerful symbol which could unite the nation, कि गांधी जी को लगता था कि नमक एक ऐसा चीज़ है जिससे हम पूरे देश को जोड़ सकते हैं। Okay, salt was the thing that equally consumed by the rich and poor, Hindus and Muslim, like मतलब एवरी कैटेगरी के जो लोग थे वो नमक को यूज़ करते थे, उन्हें लगता था कि इससे सब जुड़ेंगे। Okay, and it was one of the most essential items of the food, ये खाने का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट था। Okay, so Gandhi ji, that's why Gandhi ji choose the salt, इसलिए गांधी जी ने नमक को चुना जिससे कि सब लोगों को, North Indian, South Indian, rich poor, okay, rural urban, Hindus Muslim की सबको एक साथ जोड़ देंगे, इसलिए उन्होंने सोल्ट के साथ वो गए थे। तो ये थे इस चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट 3 मार्कर यानी कि short answer type question. Now let's move to the next segment, और नेक्स्ट सेगमेंट में हम डिस्कस करेंगे इस चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट 5 मार्कर क्वेश्चन। देखिए इस चैप्टर में से हर बार आपका एक 5 मार्कर क्वेश्चन भी रहता है। ओके, 5 मार्कर क्वेश्चन में हमारा फर्स्ट क्वेश्चन कौन सा, जस्ट ए मिनट, फर्स्ट हमारा क्वेश्चन रहेगा how did the first world war contribute to the growth of nationalism in India. यानी इसमें क्या कहा गया है ये हमें बताना है कि जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर था उसने इंडिया में जो नेशनलिज्म मूवमेंट था उसके ग्रोथ में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था। भाई फर्स्ट वर्ल्ड वॉर और इंडिया का नेशनलिज्म उसमें क्या लिंक था ये हमें यहाँ पे बताना है कि कैसे फर्स्ट वर्ल्ड वॉर ने इंडिया के नेशनलिज्म मूवमेंट के लिए एक रास्ता साफ किया था, हेल्प की थी। Clear. First, to meet the expenses after the First World War, the British government introduced custom duty and income tax and increased other taxes. देखिए, to meet the expenses after the First World War, First World War में बड़ा घाटा हुआ था ब्रिटिश गवर्नमेंट को। उसके बाद उस घाटे को पूरा करने के लिए क्या किया, the British government introduce the two, two new taxes, दो नए टैक्सेस है वो इंट्रोड्यूस कर दिए। एक तो था custom duty and second one was the income tax, and they also increase other taxes, बाकी टैक्सेस को बढ़ा दिया था। ओके, इससे क्या हुआ, भारतीय लोग थे वो गुस्सा हो गए। ओके, उनको तो नाराजगी होनी थी ना, इससे क्या फ़ायदा हुआ? गांधी जी और नेशनल मूवमेंट को फ़ायदा होगा। उसकी हम आगे बात करेंगे कैसे फ़ायदा हुआ। सेकंड क्या हुआ, दूसरी चीज़, there was a rise in inflation during the war years which caused immense hardship for the common people. दूसरा देखिए कि इस दौरान महंगाई बढ़ गई थी and that cause the immense hardship for the common people. जो कॉमन uh, लोग थे, जो पुअर पीपल थे, उनके लिए बड़ी दिक्कतें बढ़ गई क्योंकि महंगाई बढ़ गई थी इस पीरियड में। And they held responsible British government for all this. उनको लगा कि ये सारे जो भी समस्या पंगे हो रहे हैं ना, ये इसी सरकार के कारण हो रहे हैं। ओके, तंग हो गई उससे। Third, there was the widespread anger, there was widespread anger in the rural areas against the forced recruitment into the army. इसके साथ साथ गांव के लोग इसलिए भी अंग्रेजों से नाराज हो गए थे because there was a forced recruitment in the rural area. Rural area में फोर्स्ड रिक्रूटमेंट हुई थी into the army during the first world war. जबरदस्ती सेना में भर्ती कर लिए गए थे। इससे गांव वाले पहले से ही नाराज थे। ओके, नाराज थे तो मतलब वो पाला बदल के गांधी जी की साइड में जा रहे थे। थर्ड के बाद फोर्थ अगर बात की जाए कि इसके अलावा भी बहुत कुछ हुआ था कि from 1918 to 1921 crop failed in many parts of the India. देखिए 1918 से 1921 के बीच में कई जो देश के पार्ट थे वहाँ पर फसलें खराब हो गई थी, leading to the severe food shortage and at the same time epidemics made the situation worsened. इसके साथ साथ देखिए इससे फूड शॉर्टेज हो गई थी, कुछ पार्ट्स में एपिडेमिक्स के कारण सिचुएशन खराब हो गई थी and people held responsible British government for everything. सारी चीज़ें हालांकि हो तो वर्ल्ड वॉर के कारण रही थी कुछ चीज़ें तो, लेकिन उनको लगा अंग्रेज जानबूझ के ये सब कुछ चीज़ें करें। According to the 1921 census 12 to 13 million people died as a result of the famine and epidemic. देखिए 1921 के सेंसस के अकॉर्डिंग इस पीरियड में 1918 से 21 के बीच में लगभग बात करें तो वन करोड़ ट्वेंटी लाख से वन करोड़ थर्टी लाख के आसपास लोग मारे गए थे। Okay, so people held responsible for this to British government को वो रिस्पॉन्सिबल मानते हैं। After the first world war there was an increase in the widespread poverty in the whole country. इसके साथ साथ फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद पूरे देश में गरीबी में बढ़ोतरी हुई थी। Unemployment also increased after the first world war. First world war के बाद क्योंकि सेना से निकाल दिया गया था, फैक्ट्री में काम कम हो गया था, बेरोजगारी भी बढ़ गई थी। Okay, so due to the above reasons the Indian people by and large were not satisfied with the British government and held the colonial government responsible for their plight, and this paved the way for the rise of nationalism in India. इसका फ़ायदा किसको मिला? इंडियंस को मिला, नेशनलिज्म को मिला, गांधी जी को मिला कि अंग्रेज़ों को जो भी यहाँ पे समस्या आ रही थी, भारतीयों को लगा कि ये सारी समस्याओं की जड़ अंग्रेज है। पहले तो नहीं समझ रहे थे, अब समझने लग गए थे, इसलिए उन्होंने पाला बदला किसकी साइड आए? गांधी जी की साइड आए और उन्होंने कहा अंग्रेजों भारत छोड़ो, अंग्रेजों आपको जाना पड़ेगा। ओके, तो इस तरीके से एक रास्ता बन गया था नेशनलिज्म मूवमेंट के लिए। तो यहाँ पे देखिए क्या क्या हुआ था, उसको थोड़ा सा एक बार हम दोबारा से देख लेते हैं because this one is very important question. तो यहाँ पे क्या होता है, सबसे पहले देखिए कि to meet the expenses of the first world war British government introduce the new taxes, custom duty and income tax and increase the other taxes. बाकी टैक्सेस को उन्होंने बढ़ा दिया था। सेकंड क्या किया कि there was a rise in inflation during the war years के दौरान महंगाई बढ़ गई थी and that was a big issue that bring a hardship for the common people. जो कॉमन पीपल थे उनके लिए बड़ी समस्या हो गई थी। तीसरा, there was a wide spread anger in the rural areas against the British government because there was the forced recruitment into the army. Army में जबरदस्ती, सेना में जबरदस्ती लोगों को भर्ती किया जा रहा था, इससे भी लोग नाराज थे। Fourth, between the 1918 to 1921 crops failed in many parts of the country and that lead to the food shortage. इसके कारण फूड शॉर्टेज हुई थी and at the same times epidemics also hit the many part of the country. कई जगह पे एपिडेमिक्स की समस्या हो गई थी। ओके, इससे भी लोग नाराज थे because British government didn't manage all those situations, उन सिचुएशन को मैनेज नहीं किया था। इसके साथ साथ there was the wide spread poverty, wide spread unemployment after the end of the first world war and due to all these reasons peoples were not satisfied with the British government and that paved the way for the first world war, uh, that paved the way for the nationalist movement in India. इससे नेशनलिस्ट मूवमेंट का रास्ता वो साफ हो जाता है। ओके, तो इस तरीके से हमें बताना है कि कैसे इससे भारत में, इंडिया में नेशनलिज्म में मदद मिली थी फर्स्ट वर्ल्ड वॉर से। उसके बाद सेकंड क्वेश्चन है हमारा। सेकंड क्वेश्चन है what do you understand by the satyagraha. Satyagraha क्या है ये हमें बताना है। Okay, it can be asked into three marker question में भी पूछा जा सकता है। Write a note on Gandhi ji initial satyagraha. Gandhi ji के शुरुआती जो सत्याग्रह है उनके ऊपर हमें नोट लिखना है। इनमें से कोई भी क्वेश्चन है वो उठा करके थ्री मार्कर में भी दिया जा सकता है। Okay, first of all the word satyagraha is made up of two words, satya plus agraha. ये सत्याग्रह शब्द है, दो शब्दों से मिलकर बना है, सत्या प्लस आग्रह से। Satya means truth and agraha means struggle. So in simple words it means struggle for truth. Gandhi ji suggested that if the struggle is for truth and against injustice, a satyagrahi can win the battle through non-violence without anger or aggression. Gandhi ji, this was the main weapon of the Gandhi ji against the British government. जो सत्याग्रह था गांधी जी का मुख्य हथियार था अंग्रेजों के खिलाफ। And according to Gandhi ji that if the uh, if the struggle is for truth, कि हमारा जो स्ट्रगल है वो ट्रूथ के लिए, and it is if it is against the injustice और अन्याय के खिलाफ है, then there is no need to use the violence, no need to be aggressive. तब अग्रेसिव होना, वायलेंस का यूज करना जरूरी नहीं है, because it is the truth that is going to win in the end.
क्योंकि लास्ट में जीत किसकी होनी है, वो सत्य की होनी है। Okay, it is a non aggressive peaceful mass movement against the oppression and injustice and it is a moral force not a physical one. कि ये मोरल फोर्स होती है कि अगर हम सही हैं, सत्य हैं, तो हमारे पास एक अलग सी पॉजिटिव वाइब्स होती है। ओके, इसी को गांधी जी ने अंग्रेजों के खिलाफ यूज़ किया था। तो ये था सत्याग्रह क्या है। अब बताना है गांधी जी के इनिशियल मूवमेंट के बारे में थोड़ा बहुत हम यहाँ पे बताएंगे। फर्स्ट वन है Champaran movement. Okay, initial movement, it was launched in 1916 and Gandhi ji led this movement in Champaran, Bihar in the support of the peasants. Peasants कौन से थे? इंडिगो पीजेंट्स के सपोर्ट में इसको लॉन्च किया गया था in their struggle against the oppressive indigo cultivation. Okay, so Champaran movement, that was the first movement of the Gandhi ji and the main leader of this movement was the Gandhi ji, इसके मेन लीडर थे। And in this movement Gandhi ji use the satyagraha, satyagraha को यूज किया था। And this movement in the support of the farmer, indigo farmer के सपोर्ट में था और किसके खिलाफ था? It was against the British government के खिलाफ था। एंड एंड क्या होता है? In the end the British government had to accept the demands of the Gandhi ji and the indigo farmers, उनकी डिमांड को मानना पड़ा था। So it was a successful movement. तो हमें क्या बताना है, कब हुआ, ठीक, लीडर मेन कौन था, किसके सपोर्ट में था, किसके खिलाफ था, रिजल्ट क्या निकला, तो पांच चीज़ें बता दोगे तो हो जाएगा ये। ओके, सो कब लॉन्च हुआ? It was launched in 1916। Okay, it was launched by Gandhi ji. It was in the support of the peasants, indigo farmers of the Bihar, Champaran. Okay, it was against the British government and it was a successful movement. बस इतना सा बता दोगे चलेगा, डिटेल में हम नहीं जा रहे क्योंकि चैप्टर में हमने डिस्कस किया। सेकंड है खेड़ा मोमेंट, सेम चीज़ें हम यहाँ पे बताएंगे। This was the second movement of the Gandhi ji in India. It was launched in 1917 and it was launched by the Gandhi ji. Main leader of this movement was also Gandhi ji and it was in the support of the farmers of the Kheda district of Gujarat के जो फार्मर्स थे उनके सपोर्ट में, पीजेंट्स जो थे उनके सपोर्ट में इसको लॉन्च किया गया था। ओके, और सिचुएशन क्या थी कि due to the crop failures और the epidemics the farmers were not able to pay the taxes, revenues, taxes को वो नहीं दे पा रहे थे। Okay, but the British officials forcing them to pay the tax, जो कि ब्रिटिश ऑफिशियल है उनको फोर्स कर रहे थे टैक्स देने के लिए। So Gandhi ji launch that movement, Gandhi ji वहां पे मूवमेंट को लॉन्च करते हैं and in the end the British government accept the demands of the Gandhi ji and the peasants of the Kheda district, उनकी डिमांड को एक्सेप्ट कर लेते हैं। ओके, तो ये था खेड़ा मूवमेंट। उसके बाद नेक्स्ट अगर मूवमेंट की बात करें, थर्ड जो मूवमेंट यानी कि इनिशियल मूवमेंट में थर्ड वन था, that was the Ahmedabad movement launched by the Gandhi ji 1918 में इसको लॉन्च किया गया था। And this movement was launched by Gandhi ji in the support of the cotton mill workers of Ahmedabad के जो मिल वर्कर्स थे उनके सपोर्ट में लॉन्च किया गया था। मिल वर्कर्स क्या कर रहे थे, they were demanding They were demanding the higher wages की डिमांड कर रहे थे कि वेतन हमें ज़्यादा मिलना चाहिए, and reduction in the working hours, कि काम करने के घंटे कम होने चाहिए। But they were fired, okay, उनको बाहर निकाल दिया जाता है। So Gandhi ji launch that movement, उस मोमेंट को लॉन्च करते हैं, and in the end the British government taken back the mill workers and accepted their demand, कि उनको वापस ले लेते हैं और उनके डिमांड को एक्सेप्ट कर लेते हैं। ओके, तो ये तीन शुरुआती मोमेंट थे गांधी जी के, ये अलग से भी पूछे जा सकते हैं थ्री मार्कर में भी। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। Next one is the third question है हमारा लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन में। थर्ड है हमारा Swaraj had different meaning for different social groups, explain with example. ये आपका ऐसा क्वेश्चन है जो ऑलमोस्ट एवरी ईयर आपके एग्जाम में रहता है। क्लियर। क्या है क्वेश्चन कि स्वराज का जो मीनिंग था वो हर किसी के लिए अलग अलग था। कब नॉन कॉपरेशन मूवमेंट जब लॉन्च किया था कि हर कोई कह रहा था, मतलब झंडा लेकर के तो सर सब खड़े थे, लेकिन हर किसी का मतलब अलग निकाल रखा था कि भाई स्वराज आएगा तो ये होगा, स्वराज आएगा तो वो होगा। तो हमें एग्जाम्पल दे करके एक्सप्लेन करना कि मतलब क्या कहना चाहते हो आप। ठीक, तो meaning of the Swaraj was different for different people. Okay, कि इसका मीनिंग क्या था अलग अलग लोगों के लिए। पहला हम एग्जाम्पल लेते हैं, the revolt in the rural areas of the Awadh. Awadh के रूरल एरिया में जो रिवोल्ट हुआ था वहां पर क्या मीनिंग था। In Awadh the peasant were led by the Baba Ramchandra ने पीजेंट को आ, उनका नेतृत्व किया था, उनको लीड किया था during the non cooperation movement. Here the movement was against the talukdars and the zamindars, not against the British government. यहाँ पे ये जो मूवमेंट तो चला था उसी टाइम में, but this movement was against the talukdars and the zamindars and it was not against the British government के खिलाफ नहीं था। And Swaraj meant for the peasant of Awadh के लिए जो पीजेंट्स थे उनके लिए स्वराज का क्या था, रिडक्शन इन रेवेन्यू और रेंट। उनको लगता था कि जब स्वराज आएगा तो क्या होगा कि there will be the reduction in the revenue और रेंट, कि जो रेवेन्यू है, कर है, टैक्स है, लगान है, वो कम हो जाएगा। Second, abolition of the zamindari system, उन्हें लगता था जमींदारी सिस्टम खत्म हो जाएगी। And third, redistribution of the land, they were thinking that there will be the redistribution of the land when they will achieve the Swaraj, कि स्वराज आएगा तो जमीनें दोबारा बंटेगी। And social boycott of the oppressive landlords, उन्हें यह भी लगता था कि जो ऑपरेसिव लैंडलॉर्ड्स हैं उनका सामाजिक बहिष्कार हो जाएगा, यानी कि उनके लिए स्वराज का बस इतना ही मतलब था, उन्हें ये देश की आज़ादी, अंग्रेजों जाओ, कोई मतलब नहीं था। ओके, ये पहला एग्जाम्पल जिसे हम प्रूव करें that the different people, different communities had the different meaning of the Swaraj, उनके लिए स्वराज का अर्थ ही अलग निकल रहा था। Second example is of Andhra Pradesh. दूसरा एग्जाम्पल हम आंध्र प्रदेश का देंगे, the wilderness in Andhra Pradesh. In the Gudem hills of Andhra Pradesh the colonial government had fenced off large forest areas and was prevented people from entering to graze their cattle or to gather fuel wood or fruits. देखिए, in Gudem hills of Andhra Pradesh, the colonial government They reserve the forest, forest को रिजर्व डिक्लेयर कर दिया, they declare the forest as a reserved area and they prevented the people from entering in the forest area to graze their cattle, to gather the fuel wood और टू फ्रूट। ओके, यानी कि कुछ भी to gather the fuel wood हो या to gather the fruits etcetera, उसके लिए उनको बैन कर दिया गया। Okay, during the non cooperation movement, यहाँ की अगर बात की जाए तो यहाँ पर अल्लूरी सीताराम राजू है, वो ट्राइबल कम्युनिटीज़ के पीपल को लेड करते हैं। So during the non cooperation movement here the tribal communities were led by the Alluri Sitaram Raju, इनको लीड करते हैं। और for the tribal of Andhra Pradesh Swaraj means, इनके लिए स्वराज का क्या अर्थ था? Abolition of the forest laws. First इनके लिए था कि जब स्वराज आएगा तो क्या होगा, जो वन कानून है वो खत्म हो जाएंगे। Okay okay second, abolition of the forced labour. Second उन्हें लग रहा था कि जो फोर्स्ड लेबर है वो खत्म कर दी जाएगी, because the British government were forcing them to provide the to provide the बेगार, उनको फोर्स कर रहे थे कि भाई बिना पैसे के या कम पैसे में आपको काम करना पड़ेगा, तो उन्हें लगता था ये खत्म हो जाएगा। And third, reposition of the forest, और उन्हें ये भी लगता था कि they will regain their right over the forest, कि फॉरेस्ट के ऊपर जो उनके राइट्स है, अधिकार है, वो उनको वापस मिल जाएंगे। ओके, तो उनके लिए भी अलग मीनिंग निकल रहा था। क्या मीनिंग था? Abolition of the forest laws, abolition of the forced labour and reposition of the forest, ये उनके लिए था। यानी कि यहाँ देखिए इस कम्युनिटी के लिए स्वराज का अलग ही मीनिंग था। उसके बाद हम थर्ड एक और एग्जाम्पल लेते हैं, the plantation workers and non cooperation movement. The plantation worker and the meaning of the Swaraj. अगर हम प्लांटेशन वर्कर की बात करें, स्पेशली असम के टी प्लांटेशन वर्कर की, under the Inland Immigration Act of 1859 the plantation workers were not allowed to leave the tea gardens without the permission and generally they, uh, the permission was not given to them. देखिए, इनलैंड इमिग्रेशन एक्ट 1859 का था, उसके तहत क्या होता था, जो प्लांटेशन वर्कर्स थे उनसे कॉन्ट्रैक्ट पे साइन करवाए जाते थे कि आप हमारे टी गार्डन्स में काम कीजिए, कॉफ़ी गार्डन्स में काम कीजिए, आपको वापस हालांकि परमिशन से आना पड़ेगा, ये कंडीशन होती थी, और परमिशन देते ही नहीं थे। ओके, सो ये कंडीशन थी उनकी। So for the plantation worker in Assam the Swaraj meant, उनके लिए स्वराज के क्या मीनिंग था? Right to move freely in और out of the place where they were employed. उनके लिए ये लगता था कि स्वराज का अर्थ ये होगा कि वो अपनी जगह से फ्रीली कहीं भी आ जा पाएंगे अगर स्वराज आ गए तो। परमिशन टू रिटर्न, और they were also thinking that they will get the permission to return back to their home, कि वो अपने घर वापस लौट पाएंगे। They believe that the Gandhi Raj had come and everyone would be given the land in their own village. और उनको ये भी लगता था कि गांधी राज आएगा और उनको उनके गांव में ज़मीन मिल जाएगी। ओके, उनके लिए मीनिंग कुछ अलग निकल रहा था। It means that the different communities and different people had the different meaning of the Swaraj and they were not even thinking about the nation और द इंडिपेंडेंस एटसेट्रा के बारे में कोई सोच भी नहीं रहा था। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि अलग अलग लोगों के लिए स्वराज का अलग अलग अर्थ था, एग्जाम्पल देकर के हमें बताना है। Now let's move to the next question. Next हमारा क्वेश्चन रहेगा फाइव मार्कर में।
Which factors played an important role in the growth of the nationalism in India. इसमें हमें क्या बताना है, हमें बताना है कि हमारे देश में जो नेशनलिज्म की ग्रोथ हुई थी, जिसे लोग जुड़ गए थे एक साथ, गांधी जी के साथ हो गए थे, अंग्रेज़ों से भिड़ गए थे, ऐसा कैसे हुआ था एकदम से, जब तो एजुकेशन भी नहीं थी, मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन नहीं थे, सोशल मीडिया नहीं था, टीवी नहीं था, रेडियो नहीं था, ओके, ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज़ नहीं थी, लोग अवेयर नहीं थे, मतलब विजुअलाइजेशन नहीं थी, कनेक्टेड नहीं थे, फिर भी ऐसा कैसे हुआ, वो हमें बताना कि ऐसा कैसे हुआ था। या फिर इसकी लैंग्वेज हो सकती है कि how did people belonging to the different communities, regions and language groups develop a sense of collectivity, कि कैसे वो आपस में जुड़ गए थे, उनमें एक होने का भाव कैसे पैदा हुआ था। ओके, तो उसके कारण बताने। तो इसमें सबसे पहले आएगा image of Bharat Mata. In the twentieth century the identity of India started becoming visible with the image of the Bharat Mata. This enable people to feel a direct connection with the country. देखिए उससे पहले क्या था कि इंडिया क्या है किसी ने देखा नहीं था, ओके, कोई समझता ही नहीं था भारत क्या है, देश क्या है। So in twentieth century the identity of India started becoming visible, पहली बार विजिबल हुई थी with the image of the Bharat Mata, and this enabled the people to feel a direct connection with the country. उससे क्या हुआ कि जो अनपढ़ लोग थे वो भी देश से जुड़ गए कि ये हमारी भारत माता है, बेड़ियों से जकड़ी हुई है, इसको हमें आज़ाद कर, करवाना है। So Bharat Mata, the image of the Bharat Mata played very important role uniting the Indian people और for the growth of the nationalism in India. बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था भारत माता की तस्वीर ने, लोगों को जोड़ दिया था कि ये हमारा देश है और हम इसके सिटीजन हैं, ठीक। उसके बाद सेकंड जो फैक्टर रिस्पॉन्सिबल था for the growth of the nationalism in India, that was the songs. Songs such as the Vande Mataram, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, मेरे मेरा रंग दे बसंती चोला, एटसेट्रा, यानी कि इस टाइप के song, song such as the Vande Mataram, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, मेरा रंग दे बसंती चोला। These song inspired the people and awakened the feeling of the patriotism. देखिए इन सॉन्गों ने क्या किया, ये जो सॉन्ग्स जो थे, ये जो गीत थे, इन्होंने लोगों को मोटिवेट किया, ठीक, लोगों में जो देशभक्ति की भावना को जागृत किया। जैसे देखिए आप जब इस टाइप के सॉन्ग सुनते हो अलग सी फीलिंग आती है ना, पॉजिटिव वाइब सी आती है। तो ऐसे ही ये जो सॉन्ग थे जब इनको गाया जाता था, सुना जाता था, लोगों में जोश पैदा हो जाता था कि हाँ हम लड़ेंगे, अंग्रेजों के खिलाफ लड़ेंगे, अपने देश के लिए लड़ेंगे। These songs were widely sung during the Swadeshi movement in Bengal and other national movements की बाकी जितने भी नेशनल मूवमेंट होते थे इस टाइप के सॉन्ग को गाया जाता था, इससे भी लोगों में जोश भरा। एंड हम यूँ भी कह सकते हैं कि ये जो सॉन्ग थे इन्होंने भी देश के लोगों को जोड़ा था। Third one was the folklore. Folklore मतलब लोक कथाएं हो गई।
The ideas of the nationalism also developed through a movement of revive Indian folk tales. In Madras, Natesa Sastri published a massive 4-volume collection of the Tamil folk tales, the folklore of the Southern India. देखिए फोक टेल्स उनको काफ़ी ज़्यादा लिखा गया उस टाइम में, जो लोक कथाएं थी। And that too united the Indian people, उन्होंने भी इंडियन लोगों को जोड़ा था, that connected the Indian people because through the folklores, folklores के थ्रू या फोकटेल्स के थ्रू जो लोकगीत लोक कथाएं थी उनसे क्या हुआ, लोग इस चीज़ को समझे कि भाई हम पहले एक थे, एक ही हमारा नेशन था। हम इस चीज़ को भी समझे कि हम इससे पहले कितने आपस में जुड़े हुए थे, कनेक्टेड थे, हम कितने रिच थे। ये चीज़ समझना शुरू किया हमने कि उससे पहले समस्या ही नहीं थी, समस्याएं अंग्रेज ही लेकर के आए हैं। So folk tales also connected the people of the different parts of the country और people of different cultures, different linguistic group, and they came to know that before the British era they were quite rich, they were rich in the culture, they were rich in economy, and now their all suffering is just because of the British government. उनको समझ में आ गया था। ओके, तो इससे भी लोगों को वो न केवल समझ में आया बल्कि वो कहानियों से ये भी जान पाए कि पहले देखिए कैसे हमारे हीरोज हुआ करते थे, वो उन्हें पता चला। ठीक, तो इसने भी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था। So folk tales also played very important role in the growth of the nationalism in India because this connected the Indian people of the various parts, various religious group, various, uh, uh, linguistic group etcetera. Okay, उसके बाद फोर्थ जो फैक्टर है जिन्होंने देश के लोगों को कनेक्ट किया, that was the Tiranga. During the Swadeshi movement in Bengal a tricolour flag was designed. कि स्वदेशी मूवमेंट जब बंगाल में चला था ड्यूरिंग 1904 के बाद, तो उसमें एक ट्राई कलर फ्लैग को डिजाइन किया गया था। Later in 1921 Gandhi ji design the Swaraj flag, जो कि अभी के जैसा ही था, उसमें सिर्फ चरखा था बीच में। Okay, and holding the flag during the march, holding it up become a symbol of nationalism and independence. और उसके बाद ये एक सिंबल बन गया था। It was, it become the symbol of independence, it become the symbol of the nationalism, it become the symbol of the nation, country India, यानी कि देश का एक प्रतीक बन गया था। जब भी अंग्रेजों का विरोध करते थे तिरंगा ऊपर होता था। Okay, and that too we can say that the spread the feeling of the nationalism among the Indian people. इसने भी लोगों की भावनाओं को जागृत किया कि भाई हम देश के लिए लड़ रहे हैं, ये तिरंगा हमारा है। अब भी हम देखते हैं ना तिरंगा, अच्छी पॉजिटिव वाइब आती है, एक अलग सी फीलिंग आती है, वही फीलिंग उस वक्त लोगों में लेकर के आया था तिरंगा। इसने भी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था। उसके बाद आता है interpretation of the history. History की व्याख्या होती है। उस वक्त काफ़ी सारे राइटर्स थे, दे रीराइट आवर हिस्ट्री, हमारी हिस्ट्री को रीराइट किया था। एंड उस वक्त ये भी हुआ था कि बुक्स बिकम क्वाइट चीपर, सस्ती हो चुकी थी, तो these books were widely read by the people. काफ़ी बड़ी संख्या में लोगों ने उनको पढ़ना शुरू किया था जो नई नई बुक्स उस वक्त आ रही थी। Another means of the creating a sense of the nationalism was the interpretation of the history, and Indians began to delve into the past to discover the India's great achievements. कि, uh, through the reinterpretation of the history, we came to know about our heroes, we came to know about the great peoples, we came to know about our great achievements. कि उस जब दोबारा इतिहास को लिखा गया हमें पता चला महाराणा प्रताप कौन थे, हमें पता चला रानी लक्ष्मीबाई कौन थी, हमें पता चला और भी हीरोज़ के बारे में जिन्होंने देश के लिए बहुत कुछ किया था, हमें पता चला हम कैसे सोना, सोने की चिड़िया कहलाते थे। तो इससे भी लोगों में जोश भरा कि हम पहले थे तो अब क्यों नहीं, अब भी हम वही हैं और अंग्रेज़ों के हम छक्के छुड़ा देंगे। Okay, so reinterpretation of the history also, uh, created a new environment that created a sense of the nationalism among the people, and people came to know about their, uh, past heroes, past achievements, past culture, etc., and they came to know that they can fight against the British government too. Okay, उन्हें ये लगा कि हाँ वो अब भी लड़ सकते हैं अगर पहले लड़ें तो। तो ये सब चीज़ें भी उन्हें समझ में आई, इसने भी एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले किया था। इसके अलावा अगर हम बात की जाए तो और भी बहुत सारे फैक्टर थे that played crucial role in the rise of the nationalism in India, such as the French Revolution. French Revolution अलग अलग आप मेंशन कर सकते हो इनको भी डिटेल में। French Revolution also inspired the Indian people to fight against the British government because French Revolution gave us the ideas of the equality, gave us the idea of the freedom, okay, gave us the idea of the rule of law, okay. इस टाइप के कुछ आइडियाज़ हमें फ्रेंच रेवोल्यूशन से मिले थे, इसलिए भी लोगों को लगा कि जो चीज़ें वहाँ हुई वही चीज़ें हमें भी चाहिए, तो लोग भिड़ गए थे। ठीक ऐसे ही इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी है, that played very important role during the national struggle against the British government, that not only inspired the people but also managed that struggle, उस स्ट्रगल को मैनेज किया था, तो इसका भी अपना एक रोल था, इन्होंने पूरे देश के लोगों को जोड़ा था। And Gandhi ji etcetera Indian leaders also played very important role in the growth of the nationalism in India. Raja Ram Mohan Roy, uh, then, uh, Swami Dayanand Saraswati, Maulana Abul Kalam Azad, Gandhi ji, Motilal Nehru, Pandit Jawaharlal Nehru, Sardar Patel, and the revolutionaries such as the Netaji Subhash Chandra Bose, uh, then Bhagat Singh, Sukhdev, Azad. Okay, तो ये जो रेवोल्यूशनरीज भारतीय लीडर्स थे इन्होंने भी लोगों को इंस्पायर किया था। ओके, इसके साथ development of the railways, railway देखिए, रेलवे लेके आए थे ब्रिटिश, लेकिन इससे भी भारतीयों में एकता बढ़ी थी, because through after the development of the railways people came close to each other.
They came to know the suffering of the each other, they came to know the story of each other. लोगों की कहानियाँ उन्होंने सुनी कि अब भाई यहाँ भी ये समस्या, हमारे यहाँ भी ये समस्या, चलो मिलकर लड़ते हैं। So railway also united the Indian people during that time, कि रेलवे ने भी इंडियन पीपल को जोड़ा था उस वक्त। ऐसे इंग्लिश लैंग्वेज, इंग्लिश में language provided a common language, a common language हमें मिल गई थी, through which we came to, came close to the each part of the country, एक दूसरे के नज़दीक आ गए थे। ओके, एक कॉमन लैंग्वेज हमें मिली थी, तो इसने भी एक रोल प्ले किया था। ऐसे न्यूज़पेपर, मैगजीन, प्रिंट मीडिया, तो बहुत सारे और कारण भी हो सकते हैं जिन्होंने देश में जो नेशनलिज्म की ग्रोथ है उसमें रोल प्ले किया था। तो इसमें से जो भी आपको याद रहे वो आपको एक्सप्लेन करना है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। This one is the last question of this chapter. ये हमारा क्वेश्चन दिया गया जो काफ़ी बार आपके एग्जाम में रहा है। Compare the non cooperation movement and the civil disobedience movement है, उसको हमें कंपेयर करना है, ठीक, तुलना करनी है, दोनों में डिफरेंस क्या है। First, the main objective of the non cooperation movement was Swaraj, while the main objective of the civil disobedience movement was Purna Swaraj. देखिए दोनों में पहला जो डिफरेंस था वो जो ऑब्जेक्टिव था, एम था, उसमें था। जैसे नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट का मेन एम क्या था? स्वराज, हमें स्वराज चाहिए, ठीक, ऊपर की गवर्नमेंट आप चलाइए, कुछ राइट्स दे दीजिए हमें। जबकि सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में हमारा जो ऑब्जेक्टिव था that was clear, Purna Swaraj, complete independence चाहिए, उससे कम कुछ नहीं चाहिए। तो पहला डिफरेंस तो ये था। Second, in the non cooperation movement Gandhi ji called for non cooperation with the British, whereas in the civil disobedience movement Gandhi ji urged to violate the laws. देखिए नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट में मेथड क्या था? गांधी ने कहा था कि हमें कोऑपरेट नहीं करना है, ठीक। जबकि नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट के बाद जब सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट की बात आई तो उसमें क्या था? There was a call to violate the laws, कि हमें कानूनों को तोड़ना भी है, सिर्फ कोऑपरेट नहीं करना, कानून भी तोड़ेंगे अब। ओके, तो दूसरा ये था, मेथड में भी डिफरेंस आ गया। तीसरा था civil disobedience movement was more wide spread and mass participation was more as compare to the non cooperation movement. इसके साथ साथ सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट था उस ज़्यादा फैला हुआ था, पूरे देश के कोने कोने में पहुंच गया था, लोगों का पार्टिसिपेशन सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में ज़्यादा था नॉन कॉपरेशन की तुलना में, एक ये भी डिफरेंस था। The participation of the women was more in the civil disobedience movement as compare to the non cooperation movement. इसके साथ साथ अगर हम वीमेन पार्टिसिपेशन की बात करें तो उसमें भी यहाँ पर डिफरेंस था, फीमेल का जो पार्टिसिपेशन था वो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में कहीं ज़्यादा था। ऐसे ही the participation of the business group and the industrialist was more in the civil disobedience movement as compare to the non cooperation movement की तुलना में जो बिजनेस ग्रुप थे, इंडस्ट्रियलिस्ट थे, उनका पार्टिसिपेशन भी यहाँ पर ज़्यादा रहा था। तो ये दोनों में डिफरेंस था। तो ये थे इस चैप्टर के most important one marker, three marker and five marker question. इसके साथ साथ इस चैप्टर में से आपका रहेगा टू मार्कर का मैप वर्क, हिस्ट्री में से केवल इसी चैप्टर में से रहना है। तो मैप वर्क के कौन कौन से क्वेश्चन रहेंगे वो थोड़ा सा देख लेते हैं। मैप वर्क मैंने सेपरेटली एक अलग वीडियो पब्लिश कर दिया है, उसमें मैंने करवा दिया है, तो आप चेक कर लीजिएगा कि क्या क्या कैसे फिल करना है। तो इसमें मैप वर्क के आपके क्वेश्चन रहेंगे। चंपारण आपको
यहाँ पे अच्छे से पता होना चाहिए कि कहाँ पे इट इज़ इन बिहार में है, ऊपर की साइड में है, नॉर्थ वेस्टर्न डायरेक्शन में आ जाता है बिहार में। देन खेड़ा इन गुजरात आपको पता होना चाहिए। Dandi that is a coastal town of Gujarat आपको पता होना चाहिए, ठीक। जैसे अगर बात की जाए तो इनमें से कुछ दिखाए जा सकते हैं। यहाँ पे ये खेड़ा है, ये अहमदाबाद है, this one is the Kheda and this one is the Dandi. Chaura Chauri Chaura that is in UP, Bihar की साइड में है, यूपी में गोरखपुर से आगे की साइड में। अहमदाबाद हो गया। Amritsar that is in Punjab, important है ये, बिल्कुल पाकिस्तान की बॉर्डर के साथ लगता है। Then Lahore, then Calcutta, Nagpur and Madras session, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक। कब हुए ये भी पता होना चाहिए और कहाँ पर आई। तो ये रहेंगे आपके इस चैप्टर के मैप वर्क के क्वेश्चन। चैप्टर को डिटेल में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं आपके हिस्ट्री के। हालांकि ये चैप्टर की इंग्लिश मीडियम की वीडियो अभी आ रही है, आपके चैप्टर नंबर थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ जो चैप्टर हैं, फर्स्ट चैप्टर है, उनकी वीडियो ऑलरेडी हम पब्लिश कर चुके हैं। कहाँ जाना आपको, प्लेलिस्ट में जाना है। प्लेलिस्ट में जा कर के आप सर्च कर सकते हो उन चैप्टर्स की वीडियो को। उसमें देखिए दो आपको प्लेलिस्ट मिलेगी, एक तो मिलेगी class tenth SST genius batch और दूसरी मिलेगी class tenth SST most important questions. तो दोनों में ही आप इस टाइप की वीडियो को सर्च कर सकते हो। जहां तक आपके Sample Question Paper है, प्री बोर्ड के Sample Question Paper है, तो वो सारे के सारे पहले ही पब्लिश किए जा चुके हैं। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.